नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। महिलाएं अपनी शर्म लिहाज उतार कर करें ये काम, जीवन बन जाएगा स्वर्ग। दोस्तों, chanakya niti chanakya द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। chanakya एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए chanakya की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, आचार्य chanakya हमें बताते हैं कि महिलाओं को बिना किसी शर्म के, बिना किसी लज्जा के ये काम करना चाहिए, क्योंकि अगर इस काम को करने में शर्म की जाए तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, घर परिवार सब तहस नहस हो सकता है और यहाँ तक कि आपकी ऐसी तैसी हो सकती है। दोस्तों, आचार्य chanakya ने अपनी नीतियों में हर पीढ़ी के लोगों को कोई ना कोई सीख दी है जिस पर अमल करके हम अपने जीवन में कामयाबी की बुलंदियों को आसानी से छू सकते हैं। दोस्तों, हर इंसान की ये चाहत होती है कि उसका जीवन सुखमय हो और उसके घर में हमेशा सुख शांति बनी रहे, लेकिन इसके लिए धन सबसे ज़रूरी चीज़ है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, आचार्य chanakya का कहना है कि किसी भी आदमी को धन कमाने से जुड़े काम करते समय शर्म नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कोई व्यक्ति अगर धन कमाने के लिए काम करते समय शर्म करता है तो अपने काम को वो ठीक से नहीं कर सकता। दोस्तों, आचार्य chanakya का कहना है यदि किसी को आपने पैसे उधार में दिए हैं तो उसे वापस मांगने में आपको शर्म नहीं करनी चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका पैसा डूब भी सकता है और इसकी वजह से आपको बड़ा नुकसान हो सकता है, इसलिए सावधान रहें। दोस्तों, आचार्य chanakya आगे कहते हैं कि इंसान के लिए सबसे महत्वपूर्ण उसका पेट है। लोग कमाते भी इसीलिए ही हैं कि कभी भी उनके सामने खाने का संकट पैदा ना हो। ऐसे में खाना खाते समय कभी भी शर्म नहीं करना चाहिए। कई लोग ऐसे होते हैं जो घर के बाहर भोजन करते समय शर्माते हैं और शर्म की वजह से कई बार वो भूखे रह जाते हैं। chanakya का कहना है कि इंसान को कभी भी भूख को नहीं मारना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, आचार्य chanakya का कहना है कि गुरु से शिक्षा लेते समय हमें भूल कर भी शर्म नहीं करना चाहिए। दरअसल हर व्यक्ति के जीवन में गुरु मार्गदर्शक की भूमिका में होते हैं और मनुष्य को उनसे हर समय कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहता है। ऐसे में शिक्षा लेते समय हमें कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए। चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि ऐसा वो कौन सा काम है जिसमें महिलाओं को बिल्कुल भी शर्म नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, शारीरिक संबंध के तौर पर किसी भी प्रेमी जोड़े को ये गलतियां कभी नहीं करनी चाहिए। प्रेम संबंधों को और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए दोनों के बीच में सलाह मशवरा हमेशा मजबूत होना चाहिए। जो प्रेमी जोड़े एक दूसरे से शर्म करते हैं और संबंध के दौरान घबराते हैं तो उनके बीच में कोई गैर पुरुष या महिला अपनी जगह बना सकती है। इसीलिए संबंधों के दौरान शर्म बिल्कुल भी ना करें। बेझिझक होकर पति और पत्नी एक दूसरे को प्रेम करें, इसी में आपकी भलाई है। दोस्तों, NTV motivation के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में। तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.